आप सबका स्वागत है Life Science Cafe में और आप देख रहे हो असाइनमेंट जो चैप्टर नाइन पे है, जिसका नाम है Reproduction in animals. Class eighth की असाइनमेंट हम कर रहे हैं। अगर आपको कोई डाउट है या आपको कुछ समझ नहीं आया या आपकी भी कोई असाइनमेंट्स हैं जो आपको करनी है और आप नहीं कर पा रहे हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks. Amoeba is a dash celled organism. It reproduces by dash reproduction. The process of reproduction begins by division of its dash into two. This is the, this is followed by the division of its dash into two. ठीक है, इस तरह से ये क्वेश्चन है। तो आपको ये समझना है कि सबसे पहले जो अमीबा होता है वो एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है। ठीक है, सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, ये दिखाया गया अमीबा यहाँ पे। फिर है amoeba is a single cell organism आ जाएगा, फर्स्ट में सिंगल आ जाएगा। It reproduces by asexual, क्योंकि इसमें मेल और फीमेल गैमेट्स की या फिर मेल और फीमेल पेरेंट्स की हमने बात ही नहीं की है, तो ये एसेक्सुअल Reproduction से होता है। जब कोई भी इंडिविजुअल बॉडी या उसका पार्ट दो में डिवाइड होकर नए ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करता है तो वो एसेक्सुअल Reproduction में आता है। ठीक है, फिर the process of reproduction begins by division of its, क्या इसका डिवाइड हो रहा है सबसे पहले, ये देखिए इसमें न्यूक्लियस था, एक न्यूक्लियस से दो न्यूक्लियस बन गए, तो ये एक फर्स्ट स्टेप था जिसमें न्यूक्लियस सबसे पहले डिवाइड हो रहा है। It is followed by division of its cytoplasm. ठीक है, लेकिन यहाँ पे बॉडी लिख दिया, वो भी ठीक है, इसकी बॉडी अब दो में डिवाइड हो जाएगी। वैसे इसका न्यूक्लियस डिवाइड हुआ है, फिर साइटोप्लाज्म भी कुछ हाफ हाफ हो गया है, फिर उसकी बॉडी डिवाइड हो रही है, लेकिन आपकी क्लास में जिस लेवल पे दिया गया है उसी लेवल से आप समझ लो कि फिर इसकी बॉडी डिवाइड हो जाते हैं। इस तरह का जो Reproduction होता है इसको बाइनरी फिजन कहते हैं। क्यों? क्योंकि जो एक बॉडी थी वो दो में डिवाइड हो गई, इसलिए बाइनरी फिजन हुआ। ठीक है, अगर आप इस तरह का क्वेश्चन आता है तो ये सारे पॉइंट्स जिसमें सिंगल भी, सिंगल पेरेंट भी आए या सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म आए, एसेक्सुअल Reproduction आए, सारे पॉइंट लिख देना, आपके मार्क्स पूरे के पूरे मिलेंगे आपको। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है mother give birth to a baby but the baby has characters of both parents. एक माँ बच्चे को जन्म देती है लेकिन बच्चे के अंदर पेरेंट्स के भी कैरेक्टर, दोनों के कैरेक्टर होते हैं, मतलब बाप के भी और माँ के भी। ये किस तरह से पॉसिबल होता है? देखो, जब सेक्सुअल Reproduction होता है, मतलब मेल और फीमेल गैमेट्स फर्टिलाइज करके जायगोट को प्रोड्यूस करते हैं, तो उसमें आपको ये समझना है कि जो एग होता है वो मदर से आता है और जो स्पर्म होता है वो फादर से आता है। ठीक है, मतलब मेल का पार्ट ये एग है और फीमेल का पार्ट, सॉरी मेल का पार्ट एग है और female, sorry sorry male sperm produce करता है और फीमेल एग प्रोड्यूस करती है। ठीक है, तो जो स्पर्म होता है उसमें फादर के कैरेक्टर होते हैं और इसका न्यूक्लियस इसके न्यूक्लियस के साथ फर्टिलाइज करके जायगोट बनाएगा, है ना, जैसे आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है। तो इस दोनों का जो, जो न्यूक्लियस है वो दोनों का मिक्स हो जाएगा, तो इसलिए दोनों के कैरेक्टर आते हैं। या ऐसा लिखा भी गया है, देखो Although mother gives birth to a child, fertilization involves two gametes. इसमें दो गैमेट्स होते हैं, one from the mother and other from the father. और इसमें आप ऐसे भी लिख सकते हो, one from the mother that is egg and other from the father that is sperm. The zygote therefore has both father and mother's contribution. दोनों का ही कंट्रीब्यूशन हुआ है। Since the zygote develop into baby, it has characters of both the parents. समझ गए? ये फोटो भी बना सकते हो फर्टिलाइजेशन किस तरह से होती है ह्यूमन में। थर्ड क्वेश्चन है, why do male gametes have a tail. Male gametes में टेल क्यों होती है? देखो, मेल गैमेट्स और स्पर्म आर मोटाइल। ये मोटाइल क्यों होते हैं? ये नेचर ने ही कुछ ऐसा बनाया है कि जो मेल गैमेट है उसे एग के पास जाना पड़ता है, ठीक है। The tail help the sperm, sperm to swim through the reproductive tract. ये हमारी फेलोपियन ट्यूब या रिप्रोडक्टिव ट्रैक होती है टू रीच द ओविडक्ट। अब यहाँ पे आपको समझना है, सिर्फ समझना है, ये डायग्राम नहीं बनाना है, आपकी क्लास में ज़रूरी नहीं है ये। देखो, ये जो ओवरी होती है यहाँ से एग रिलीज़ होता है, ठीक है। इस ओवरी में एग रिलीज़ होने के बाद जैसे ही स्पर्म से फर्टिलाइज हो जाता है यहाँ पे, तो पहले ही डे में उसमें क्लीवेज शुरू हो जाती है। दोनों के न्यूक्लियस देखो यहाँ पे मिल गई, इस, इसमें आपको न्यूक्लियस दिख रहे हैं दो। अब ये न्यूक्लियस डिवाइड होना शुरू हो जाएगा, क्लीवेज होना शुरू हो जाएगा और पाँच से छः या सात दिन के बीच में ये यहाँ पे प्लेसेंटा से, ये आ, क्या नाम है, यूट्रस से अटैच हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। फिर इससे बेबी डेवलपमेंट शुरू हो जाता है विद इन एट नाइन डेज़, मतलब एट नाइन डेज़ से भी कम में ही डिवीज़न शुरू हो जाती है। और इस तरह से मतलब ये तो यहाँ इस ओविडक्ट से आ, इसको जाना होता है स्पर्म को, इसलिए अगर इसकी टेल नहीं होगी तो वो कैसे जाएगा, ठीक है। तो उसको स्पर्म एग तक जाने के लिए उस स्पर्म को गॉड ने, नेचर ने टेल दी है, ठीक है। उसको स्विम करना पड़ता है, उसमें अगर मोबिलिटी नहीं होगी, मोटाइल नहीं होगा वो, तो वो कैसे जाएगा। क्लियर है? How can we say that fish exhibit external fertilization? एक चीज़ आप हमेशा याद रखना, जब भी आप ये देखते हो कि, अ, पानी वाले जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वाटर एनिमल्स जो होते हैं, जो भी, उनके अंदर ज़्यादातर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है, ठीक है। Female fish release egg into water, ठीक है। पानी में फीमेल फिश क्या करेगी, रिलीज कर देगी अपने एग्स को। मेल फिश रिलीज करेगा स्पर्म्स को। तो स्पर्म रैंडमली स्विम करते हैं वाटर में, क्योंकि उनके पास टेल होती है, नेचर ने हर एक स्पर्म को ही टेल दी है, तो वो कांटेक्ट में आ जाता है एग्स के। अब क्या होता है, nucleus of the sperm move into the egg and fuses with it. अब जो स्पर्म का न्यूक्लियस था वो एग के साथ फ्यूज हो जाता है। ऐसी फर्टिलाइजेशन जो पानी में होती है, मतलब किसी भी ऑर्गेनिज्म की बॉडी से बाहर होती है, ठीक है, उसको एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। ठीक है, आप कह सकते हो फीमेल बॉडी के बाहर जो भी फर्टिलाइजेशन होती है वो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है। ये लिखा हुआ है, मेल ने क्या किया, स्पर्म रिलीज कर दिए, फीमेल ने एग्स रिलीज कर दिए, तो फर्टिलाइजेशन हो गई। फिफ्थ क्वेश्चन है, how is reproduction in hydra different from that in amoeba. Amoeba का रिप्रोडक्शन हमने पढ़ा था कि एक सिंगल न्यूक्लियस था वो दो में डिवाइड हो गया, फिर उसकी फुल बॉडी डिवाइड हो गई, फिर वो दो में डिवाइड हो गया, मतलब एक अमीबा दो में डिवाइड हो गया, तो उसको बाइनरी फिजन बोलते हैं, पढ़ा था हमने। बात करते हैं हाइड्रा की। Hydra reproduces by budding where a bud detaches from the parent which grow into complete organism. देखो इसने एक बर्ड को डेवलप किया, यहाँ पे ग्रो किया बर्ड को, और वो बर्ड इसके साथ अटैच होते ही रहते हुए भी आपको बिल्कुल एक हाइड्रा जैसी नज़र आ रही है। अब ये ऐसी हो जाएगी कि अपने आप को मेंटेन कर सकती है, रख सकती है अलग से, तब ये डिटैच होके एक पूरा इंडिविजुअल हाइड्रा बनाएगी। ठीक है, आपने देखा है कभी आपके हाथ आपके बाजू से कोई और बाजू निकल रही है ऐसे, हैं? ऐसा होता नहीं है। अगर हो तो कैसा लगेगा, कितना वियर्ड लगेगा, है ना? क्योंकि ये सारे ऑर्गेनिज्म लगभग पानी में ही होते हैं, वहाँ पे ऐसी चीज़ें होती हैं कि ऐसे बर्ड्स ग्रो कर गई और वो इंडिविजुअल हाइड्रा में, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म में चेंज हो गई। ठीक है, तो हाइड्रा में आप क्या कह सकते हो, बर्डिंग से, बर्डिंग से रिप्रोडक्शन होता है, बर्ड, बर्ड निकलती है और उससे रिप्रोडक्शन हुआ, फिर वो एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म में ग्रो किया। फिर अमीबा की अगर बात करें तो वो बाइनरी फिजन से रिप्रोड्यूस करता है। तो ये दोनों में डिफरेंस था। और इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you for watching Life Science Cafe. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। Thank you once.